नमस्कार प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद कर रहा हूँ अच्छे होंगे और पात्रता परीक्षा जो आपकी हुई है वो अच्छे से गई होगी और अब मुख्य परीक्षा की तैयारी में वापस जुट गए होंगे, ऐसी उम्मीद कर रहा हूँ। क्योंकि पेपर का जो लेवल था उस हिसाब से जो सीरियस कैंडिडेट है वो श्योर मतलब आप मान के चलें कि वो पात्रता परीक्षा को क्वालिफाई कर लेगा। हालांकि कई बार हमें ऐसे लगता है कि एग्ज़ाम देने के बाद मुझे भी ऐसा लगता था कि जो सवाल हमारे गलत हुए हैं या हमारी गलतियों के कारण, कुछ एरर के कारण से एक दो सवाल गलत हुए हैं, हमारा दिमाग सिर्फ उसी के ऊपर घूमेगा कि ये गलती कर दी, वो कर दी, चार पांच क्वेश्चन और हो जाते हैं, गलती कर दी। हर विद्यार्थी के साथ में होता है। जो विद्यार्थी टॉपर होता है उसको भी ऐसा ही लगता है, और मैंने कहा कि जो विद्यार्थी असफल होता है उसको भी ऐसा ही लगता है। व्यक्ति का दिमाग जो पेपर में नेगेटिव बातें हुई है उस पर ज़्यादा जाता है, इसलिए हमें लगता है कहीं ना कहीं डाउट। लेकिन निश्चित है कि जिसने अच्छे से तैयारी की थी और वैसे जो भी ऑनलाइन आपको कंटेंट मिला था उसके अंदर ही सारे क्वेश्चन आए हैं, तो आपने अच्छे से तैयारी करके अच्छे से दिया है तो क्वालिफाई हो जाएगा। अब उस उसकी चिंता करनी ही नहीं है। अब मुख्य परीक्षा जो है उस पर बल देना है। और मैंने कहा महत्वपूर्ण तो वो है, ये क्वालिफाई होने के बाद भी अभी आपको ऐसे लगेगा कि ये तो क्या हो गया, नॉर्मली होनी ही थी, अभी भले कुछ भी लगी, लेकिन तैयारी तो वापस मुख्य परीक्षा की ओर ही लौटना होगा। वैसे मेरे जो REET एल टू के अंदर जो पात्रता परीक्षा के तीन पेपर हुए हैं, तीन पेपर के अंदर टोटल तीस क्वेश्चन आई है। अब तीस में से एक दो क्वेश्चन को अगर छोड़ दें तो अलग बात है, कोई एक्सेप्शनल क्वेश्चन पूछ लिया गया, लिया गया हो। बाकी पूरे के पूरे सवाल ऑनलाइन जो हमने कंटेंट दिया था उसके अंदर से पूछे गए हैं, सारे के सारे। आप वापस देख सकते हैं, क्लासेस देख सकते हैं, पीपीटी देख सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं। कई क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो चार चार पाँच पाँच बार बताई वो क्वेश्चन एज it आ गई। और कई विद्यार्थियों के मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि सर जो हमने कंटेंट आपका लिखा पढ़ा था उसके अंदर ही सवाल आए हैं, तो दस में से किसी के पॉलिटी में नौ हो रहे हैं, किसी के दस के दस हो रहे हैं। काफ़ी स्टूडेंट के मैसेज आ रहे हैं जिन्होंने दस के दस किए हैं। तो आज मैं लाइव सॉल्यूशन लेकर आया हूं कि जो Political Science के क्वेश्चन आई हैं उसकी हम बात करेंगे कि कौन से क्वेश्चन का कौन सा उत्तर सही है। हालांकि ऑथेंटिक आंसर की नहीं आई है, लेकिन यहाँ पर हमारा जो एक्सपेक्टेशन है वो हंड्रेड परसेंट सही होगा। हालांकि कमीशन डाल देगा वो, अभी आप अगर चेक करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद में मुख्य परीक्षा का जो बैच चल रहा है, जो विद्यार्थी क्वालिफाइंग के आसपास भी हैं वो लोग भी शामिल हो जाए उसमें, और वहाँ से हम अच्छे से साथ में मिलकर तैयारी करेंगे। बात करते हैं कि एक क्वेश्चन था आपके कि भारत के संविधान की उद्देशिका में कौन सा शब्द नहीं दिया गया है। आ, विश्वास, धर्म, उपासना और भाषा, चार ऑप्शन आपके सामने थे। तो जब हम उद्देशिका को पढ़ते हैं कि हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को, जो स्वतंत्रताओं की बात की गई है उसी के अंदर देखें, उसके नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय, विश्वास, अभिव्यक्ति, विचार, धर्म और उपासना। तो धर्म आ गया, इसका मतलब ये तो है ही, उपासना आ गई, विश्वास आ गया। और भाषा की अगर बात करें तो प्रस्तावना के अंदर कहीं पर भी भाषा शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है, तो राइट आंसर जो हो जाएगा वो भाषा हो जाएगा, डी नंबर विकल्प हो जाएगा। आप में से कई लोगों ने सही ही किया होगा। मैंने दो तीन बार बोला भी था, ये क्वेश्चन प्रस्तावना पढ़ रहे थे, मैंने कहा कि या तो इनका क्रमांक पूछा जाएगा या प्रस्तावना के अंदर कौन से शब्द है, इस प्रकार का सवाल मैंने कहा जरूर पूछा जाएगा और यहाँ से सवाल जरूर पूछा गया। और ध्यान रखें तीनों शिफ्ट में सवाल इस टाइप का आया। भारत में पथ विक्रेता जीविका संरक्षण पथ विक्रय विनिमय अधिनियम कब लागू हुआ? दूसरा जो सवाल, पथ, ये थोड़ी इसकी भाषा इस प्रकार की थी। पथ विक्रेता का मतलब अगर आपने आ, इसको इंग्लिश में अगर पढ़ा है तो बात कर रहा है स्ट्रीट वेंडर की। स्ट्रीट वेंडर जो है, स्ट्रीट वेंडर मतलब ठेले वगैरह लगाने वाले, उनके प्रोटेक्शन की बात की गई थी। तो मार्च 2014 में ऑप्शन चार था, 2010, 11, 13, 14 दोनों आसपास के ऑप्शन दिए गए थे। बड़ा कंफ्यूजिंग वाला क्वेश्चन था, लेकिन एग्जैक्ट याद रखना चाहिए था क्योंकि ये मार्च 2014 की बात की गई है। तो मार्च 2014 डी नंबर विकल्प जो इसका राइट ऑप्शन। फिर अवशिष्ट शक्तियों का, हाँ, संविधान की विशेषताओं के अंदर हमने पढ़ा था कि प्रावधान कौन से कहां से लिए गए हैं। तो अवशिष्ट शक्तियां ऐसी शक्तियां हैं जो बच गई है, राज्य सूची में नहीं, संघ सूची में नहीं और समवर्ती सूची के अंदर नहीं है। ऐसी शक्तियां जो मैंने कहा कि अवशिष्ट शक्तियां संसद के पास रहती है। संविधान की अगर बात करें तो चार ऑप्शन आपके सामने थे, ब्रिटिश संविधान का, अमेरिका का संविधान और फ्रांस का संविधान, कनाडा का संविधान। तो अवशिष्ट शक्तियों की जो बात की गई है वो कनाडा के संविधान से है। तो डी नंबर ऑप्शन कनाडा का संविधान इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में राष्ट्रपति फखरुद्दीन अली अहमद की मृत्यु के बाद कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य। मैंने कहा था कि कार्यवाहक राष्ट्रपतियों का याद रखें, पूछा जा सकता है कौन कौन रहे, पहली बार कौन रहा, बाद में कार्यवाहक किसके बाद कौन बने। तो फखरुद्दीन अली अहमद के बाद में बी डी जत्ती को कार्यवाहक बनाया जाता है। तो एक नंबर ऑप्शन बी डी जत्ती जो है बिल्कुल राइट है। ज्ञानी जैल सिंह, वीवी गिरी और एन एस रेड्डी, आ, ये तो ऑप्शन बिल्कुल गलत है। वीवी गिरी का तो आपको पता है कि आ, जो पहली बार मतलब सेकेंड राउंड के बाद में जीते थे वीवी गिरी। ज्ञानी जैल सिंह बहुत चर्चा में रहे, इंदिरा गांधी के समय कार्यवाहक बनाए गए थे बी डी जत्ती।
इसके बाद में किन किन दो राज्यों के राज्यों की लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या, थोड़ा क्वेश्चन इस टाइप का था, लेकिन दिमाग इसमें ऐसे लगाना था कि एक तो राजस्थान से रिलेटेड है आ, तो राजस्थान का ऑप्शन साथ में कहीं न कहीं होगा। दूसरी बात यह है कि राज्यों का आप जो जनसंख्या है उसको अगर हम देखें तो केरल कर्नाटक में बहुत जनसंख्या का फर्क है, इसका मतलब इसकी सीटें बराबर नहीं हो सकती हैं। झारखंड उत्तराखंड में वही समस्या आएगी तो ये भी नहीं हो सकता है। हमारे पास दो ऑप्शन बचते हैं, उड़ीसा की में ज़्यादा संख्या है तो ये भी नहीं बैठेगा, इसका मतलब आंध्र प्रदेश और राजस्थान जो है इन दोनों में सीटों की संख्या समान है, 25-25। राजस्थान में आपको पता है 25 सीटें हैं और आंध्र प्रदेश की बात करें तो 25 सीटें हैं। राइट नंबर विकल्प सी हो जाएगा, आंध्र प्रदेश राजस्थान। इसके बाद अगर हम बात करें क्वेश्चन, बच्चों की सुविधा और मदद के लिए निःशुल्क हेल्पलाइन सुविधा जो है उसके नंबर, हालांकि ये हम बाल अधिकार संरक्षण आयोग बालकों के अधिकारों की बात कर रहे थे उस टाइम हमने पढ़ा भी था अच्छे से कि एक हज़ार अंठानवे नंबर पे कॉल करेंगे बच्चे, तो डी नंबर ऑप्शन जो है बिल्कुल राइट है, एक हज़ार पंचानवे, एक हज़ार छन्नू, एक हज़ार संतानवे। देखो ऑप्शन कैसे देते हैं, मैं हर बार क्लास में बताता था कि आजकल जो ऑप्शन दिए जाते हैं चारों बिल्कुल, पहले थोड़ा ऊपर नीचे ऑप्शन होते थे, लोग आइडिया लगाते थे, अब तारीखें देनी है तो भी लगातार की तारीखें दे देंगे, बीस इक्कीस बाईस तेईस चार, तो एक हज़ार अंठानवे जो नंबर है वो बच्चों की हेल्प के लिए निःशुल्क हेल्पलाइन नंबर के रूप में रखे गए हैं, तो डी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। इसके बाद अगर हम बात करें तो क्वेश्चन जो था, भारत के किस संविधान संशोधन द्वारा मंत्रिपरिषद की संख्या, हालांकि स्टेट हम राज्य के मंत्रिपरिषद में भी पढ़ा था हमने और केंद्र के मंत्रिपरिषद में पढ़ा था, दोनों के अंदर पढ़ा था कि पंद्रह प्रतिशत जो किया गया लोकसभा या विधानसभा का, चार ऑप्शन थे इक्यासी, इक्यानवे, एक सौ एक, एक सौ दो, तो राइट नंबर इक्यानवा, इक्यानवा संविधान संशोधन है जिसके माध्यम से क्या कर दिया गया था कि संख्या जो है उसकी वो पंद्रह प्रतिशत तक कर दी गई थी, तो बिल्कुल राइट ऑप्शन है। इसके बाद देखिए उन्नीस सौ उनानबे में आ, किस समिति ने स्थानीय निकायों के संवैधानिक दर्जा देने की सिफारिश की? बात उन्नीस सौ उनानबे की है, उस समय की है जब पंचायती राज अधिनियम बनने ही वाला था, बना गया। तो ऐसे समय में आ, चार है, पी के थोंगन, अशोक मेहता, तो ये तो आपको पता है कि अशोक मेहता समिति पहले थी बीजेपी के समय में, तो ये ऑप्शन तो हट जाएगा। बी आर मेहता समिति का कोई संबंध नहीं है, सादिक अली राजस्थान की समिति थी। पी के थोंगन समिति जो है वो उन्नीस सौ अट्ठासी में बनी थी और उन्नीस सौ नब्बे में इसने अपनी रिकमेंडेशन की थी। सिफारिश की बात कर रही है तो सिफारिश एक साल उन्नीस सौ अट्ठासी में गठित पी के थोंगन और उन्नीस सौ नब्बे में इसने अपनी सिफारिश दी। एक नंबर ऑप्शन पी के थोंगन समिति जो है बिल्कुल राइट है।
अब उपाधियों का किस मौलिक अधिकार का हिस्सा है? हालांकि मौलिक अधिकार पर हमने पांच सात, सात आठ क्लासेस ली थी, लेकिन जो सवाल पूछे गए वो बिल्कुल हमारे उस दायरे के अंदर आए। उपाधियों का अंत, अगर आर्टिकल की बात करें तो आर्टिकल नंबर अठारह है, और ध्यान में रखें, ऐसे भी याद रख सकते हैं, चौदह से अठारह तक समता का अधिकार है। तो चौदह से अठारह कौन सा अधिकार है? समता का अधिकार है। अठारह नंबर ऑब्वियसली किसका होगा? समता का अधिकार। एक नंबर ऑप्शन जो है वो बिल्कुल राइट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 113 की बात करें, भारत के संविधान की आठवीं अनुसूची में अनुसूचित भाषाओं के सही समूह को पहचाने। बहुत आसान सवाल ऐसे था कि ध्यान में रखें कि आठवीं जो अनुसूची है जिसके अंदर बाईस भाषाओं का उल्लेख है, उसमें एक बात पहली भी एक ही ध्यान में रखना था कि अंग्रेजी जो भाषा है वो नहीं है, तो इसका मतलब ये ऑप्शन हट जाएगा, ये भी ऑप्शन हट जाएगा, ये भी ऑप्शन हट जाएगा, पीछे ये बचेगा संथाली, हिंदी और संस्कृत, तीनों आठवीं अनुसूची का में शामिल है। तो याद सिर्फ इतना रखना था, मैंने कहा उसके बाद ऑप्शन अपने आप सही बैठ जाते हैं। परिवार कल्याण विषय भारत के संविधान की किस अनुसूची से, थोड़ा सा अटपटा टाइप सवाल था, लेकिन याद इतना रखना था कि विषयों की बात जो है वो दो अनुसूचियां मुख्यतः करती है, एक नौवीं अनुसूची, एक दूसरी दसवीं। हालांकि कई विद्यार्थियों ने इसको सातवीं अनुसूची से जोड़ दिया कि सातवीं अनुसूची के अंदर की बात की गई है, लेकिन मैंने कहा सातवीं अनुसूची जो है विषयों का विभाजन करते हैं। इन्होंने अनुसूची का पूछा था तो मैंने कहा कि दो अनुसूचियां जो पंचायती राज से संबंधित, दूसरी नगर पालिका से संबंधित, इनको जो विषय अठारह और उनतीस विषय दिए गए हैं। अब परिवार कल्याण की बात करें कि परिवार कल्याण जो है आ, वो किसके अंदर शामिल किया गया, तो चार ऑप्शन आपके सामने, इसमें चार ऑप्शन थे और अगर चारों की बात करें तो पहली चौथी अनुसूची, नौवीं अनुसूची, छठी और पंचायती राज में मैंने कहा कि ये विषय पंचायती राज के पास में है, तो पंचायती राज से संबंधित आपको पता है कि जो नई अनुसूची जोड़ी गई ग्यारहवीं, तो डी सही हो जाएगा, कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। मैंने कहा थोड़ा सा ध्यान लगाया, जिसने भी दिमाग लगाया है कि परिवार कल्याण जो है पंचायती राज का विषय है, पंचायती राज से संबंधित ग्यारहवीं अनुसूची है, इतना ध्यान में रखना था बस, और ज्यादा कुछ भी नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के संविधान में संशोधन करने की शक्ति, संविधान संशोधन की एक अलग से हमने क्लास ली थी। उच्चतम न्यायालय गलत है, मात्र राज्यसभा गलत है, मात्र लोकसभा भी गलत है, संसद के दोनों सदनों के पास में समान शक्ति है, ध्यान में रखें संविधान में संशोधन संसद ही कर सकती है। आ, दूसरी बात जो है वो ये है कि संविधान में संसद जो है, आ, संशोधन जो है वो संसद के दोनों सदनों के पास में शक्ति जो है वो समान है, तो संसद नेक्स्ट हो जाएगा।
इसके बाद में अगर हम बात करें कि भारत में विधिक सेवा दिवस कब मनाया जाता है, हालांकि कई विद्यार्थी अच्छे से जानते ही हैं विधिक सेवा दिवस। कुछ दिवस मैंने कहा याद रखना होगा अपने को, पंचायती राज दिवस, मतदाता दिवस, विधिक दिवस। तो एक जनवरी, दस अगस्त, दस दिसंबर, नौ नवंबर। तो राइट ऑप्शन हो जाएगा नौ नवंबर। नौ नवंबर को विधिक दिवस के रूप में विधिक दिवस मनाया जाता है। इसके बाद भारत के संविधान की उद्देशिका में वर्णित शब्दों का सही अनुक्रम। हाँ, मैंने कहा कि एक सवाल यहाँ से जरूर पूछा जाएगा और लगभग इस प्रकार का सवाल हर बार आता है। तो जब हम प्रस्तावना की बात करते हैं, हम भारत के लोग भारत को संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए उसके समस्त नागरिकों को सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय। तो सबसे पहले किसकी बात आई? न्याय की। पहला शब्द क्या आया? तीन प्रकार के न्याय, फिर विचार, अभिव्यक्ति, विश्वास, धर्म और उपासना की स्वतंत्रता। हालांकि दो शब्द या अगर आप मैच करेंगे कि सही अनुक्रम कौन सा है, तो सबसे पहले न्याय की, ये बंधुता आ गया इसमें, तो इसका मतलब ये गलत। इसमें समता की बात की गई है तो गलत। अब ये देखिए इसमें न्याय पहले आया और स्वतंत्रता का सीक्वेंस आया, न्याय के बाद मैंने कहा स्वतंत्रता आएगी, ये स्वतंत्रता पहले आ गई तो ये भी गलत हो जाएगा। राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। न्याय पहले आएगा तीन प्रकार का, उसके बाद स्वतंत्रता, उसके बाद समता, उसके बाद बंधुता की बात की जाएगी। अब हम देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि क्या था। भारत में लैंगिक अपराधों और बालकों का संरक्षण अधिनियम, सीधा सवाल लागू पूछा गया, सामान्य सवाल कि पोस्को जो एक्ट है वो कब लागू होता है। तो पोस्को एक्ट हमने पढ़ा था, बाल अधिकार संरक्षण आयोग जो टॉपिक, उसके अंदर स्पष्ट रूप से कुछ ही मैंने बहुत छोटा टॉपिक वो आ, कम समय का लिया था, चालीस एक मिनट की एक क्लास थी और मैंने कहा कि एक सवाल जरूर इसमें आएगा, बहुत हमने संक्षिप्त में पढ़ा था। चौदह नवंबर 2012 को ये लागू होता है, तो 2008 का ऑप्शन गलत हो जाएगा, 10 गलत हो जाएगा। बिल्कुल ये सामान्य सवाल है, सभी को याद होगा। 14 नवंबर 2012 को ये पूरे देश में लागू किया गया था। इसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैंने कहा कि हमेशा मैं कहता हूं क्लास में कि जब भी हिंदी में दिक्कत आए तो अंग्रेजी को पढ़ें, क्योंकि अंग्रेजी हमें इजी लग, लगेगी उस समय। अंग्रेजी के कई शब्द जो है हम हमेशा यूज करते हैं, तो और हिंदी के वो शब्द हम यूज नहीं करते हैं, तो हमें हिंदी का वो शब्द पथ विक्रेता को कई विद्यार्थियों ने नहीं समझा कि पथ विक्रेता, बाकी हर कोई आसानी से इसको सवाल को सही कर सकता था। निम्न में से कौन सा अनुच्छेद इक्यावन का में दिए गए मूल कर्तव्य में शामिल नहीं है? मूल कर्तव्यों की एक क्लास ली थी, उसके अंदर मैंने बताया था कि सरदार स्वर्ण सिंह समिति जो थी, उस समिति ने सिफारिशें जो की थी उसमें कुछ ऐसे मूल कर्तव्यों की बात की थी जिसको संसद के द्वारा लागू नहीं किया गया। उसमें से एक था करों का भुगतान करें, ये कर्तव्य बना दिया जाए, इस समिति ने कहा था, लेकिन लागू नहीं किया। मैंने कहा इसका मतलब ये इक्यावन का के अंदर शामिल नहीं है।
दूसरा अगर बात करें देश की रक्षा करें, बिल्कुल पहला। वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास करें, सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षित रखें। हमने अच्छे से इनको पढ़ा था और इनका सीक्वेंस भी मैंने आपको एबीसीडी के से याद करवाया था। मैंने कहा कि आजकल सीक्वेंस से सवाल पूछे जाते हैं कि हाँ हो सकता है मुख्य परीक्षा में पूछा जाए सीक्वेंस बना के कि चार मूल कर्तव्यों का कौन सा क्रम सही है, ऐसे सवाल भी मैंने कहा पूछे जा सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर जो किस संविधान संशोधन द्वारा मंत्री परिषद का आकार, ये सवाल दो शिफ्ट में पूछा गया, इक्यासी, इक्यानवे, एक सौ एक, एक सौ दो। ऑप्शन भी लगभग मेरे हिसाब से एक जैसे ही दिए गए और राइट नंबर ऑप्शन हो जाएगा इक्यानवा संविधान संशोधन, जिसने विधानसभा राज्य में लोकसभा के अंदर में उसका पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होने की बात जो है इसके द्वारा की गई। अब हम देखिए इसके बाद में स्वीप कार्यक्रम की बात करें कि स्वीप संबंधित किससे है। मतदाता जागरूकता की एक हमने क्लास ली थी, आपका टॉपिक एक ही था, हालांकि कुछ विद्यार्थियों ने टॉपिक को देखकर ये सवाल सही कर दिया होगा। कई बार ऐसे ऐसे करंट के क्वेश्चन या फिर करंट से रिलेटेड करके पूछे जाते थे। मैं कई बार दिमाग लगा था कि ये टॉपिक सिलेबस का पार्ट है, इसका मतलब यहाँ से ये सवाल बन सकता है। और स्वीप कार्यक्रम जो है, हमने बात भी की थी कि स्वीप कार्यक्रम जो है वो किससे संबंधित है, मतदाता जागरूकता से। मतदाता जागरूकता का एक टॉपिक था आपकी, और एज it मतदाता जागरूकता का पूछा। अच्छे से सिलेबस अगर किसी ने रिवाइज किया है तो स्वीप कहते ही मतदाता जागरूकता अपने आप आ जाता होगा, तो मतदाता जागरूकता से संबंधित था। इसके बाद में क्वेश्चन देखिए, दो राज्यों के मध्य उच्चतम न्यायालय का क्षेत्राधिकार। हाँ, चारों क्षेत्राधिकार की हमने बात की थी, सलाहकार से कोई मतलब नहीं है, एक सौ तैंतालीस के अंदर है। याचिका जो है वो बत्तीस के अंदर अमूल अधिकारों से संबंधित है। अपीली जो है वो उच्च न्यायालय के मामले को अपील में, मौलिक जो क्षेत्राधिकार होता है इसी के अंदर इसको शामिल किया जाता है। तो ऑप्शन, ऑप्शन नंबर ए जो है वो बिल्कुल राइट है, मौलिक। इसके बाद में बात करते हैं मूल संरचना का सिद्धांत, मूल संरचना थ्योरी ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर। कई बार क्लास में मैंने बताया था कि बेसिक स्ट्रक्चर जो है वो केशवानंद भारती केस में आया था। आधारभूत ढांचा, मूल ढांचा, बेसिक स्ट्रक्चर कई बार मैंने क्लास में रिपीट किया था, तो उम्मीद करता हूं सभी विद्यार्थियों ने इसको अच्छे से किया होगा। केशवानंद भारती का जो है वो है, केशवानंद भारती मामले में आ, मूल संरचना का सिद्धांत दिया गया, तो दो नंबर ऑप्शन राइट। अब किस संविधान संशोधन के द्वारा वयस्क की आयु 21 से कितनी कर दी गई, 18 वर्ष कर दी गई। हालांकि दो चार बार हमने भी क्लास में इसका भी जिक्र किया था, उनसठ, इकसठ, तिरसठ, इकहत्तर, सिक्सटी वन जो संविधान संशोधन है उसके माध्यम से क्या कर दिया गया कि इनकी आयु जो है वो 21 वर्ष से 18 वर्ष तक कर दी गई। इसके बाद में अगर हम बात करें कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में कौन सी विशेषता नहीं है, पंथ निरपेक्षता बिल्कुल है, राजनीतिक तीन प्रकार के न्याय की बात की गई है, प्रतिष्ठा की समानता की बात की गई है, लेकिन संघीय शासन की बात नहीं की गई है। तो राइट नंबर ऑप्शन जो है वो बी नंबर दो नंबर हो जाएगा। भारत के संविधान निर्माता सभा के उपाध्यक्ष, हाँ संविधान निर्माण में हमने पढ़ा था कि तीन उपाध्यक्ष थे। मैंने बार बार बताया कि यहां से इस प्रकार का सवाल पूछा जाएगा। सीधा उपाध्यक्ष का पूछा गया, तीन उपाध्यक्ष रहे हैं। पहले फ्रैंक एंथनी थे जो मनोनीत हुए, उसके बाद पहले निर्वाचित की बात करें तो एस सी मुखर्जी थे, फिर टी कृष्णामाचारी बने। तो राजेंद्र प्रसाद गलत हो जाएगा, सिन्हा गलत, के एम मुंशी नहीं, एस सी मुखर्जी पहले निर्वाचित थे, तो एक ही ऑप्शन इसमें आया है निर्वाचित का। मैंने तो ऐसे कहा था कि सवाल थोड़ा टफ बनाया जा सकता है कि पहले निर्वाचित या पहले मनोनीत कौन थे। आ, मनोनीत का पूछते तो फ्रैंक एंथनी, निर्वाचित पूछते तो एस सी मुखर्जी। उपाध्यक्ष का पूछा गया, एक ही ऑप्शन है, डी नंबर राइट हो जाएगा उपाध्यक्ष। इसके बाद एक सवाल आया कि संपत्ति का अधिकार वर्तमान में क्या है। मूल अधिकारों में पढ़ा, संपत्ति का अधिकार हटा दिया गया, यहां से हटाकर तीन सौ का के अंदर ये क्या बना दिया गया, विधिक अधिकार बना दिया गया। तो उम्मीद करता हूं ये भी अच्छे से आपने सही कर दिया गया। तीन सौ का में वर्तमान में कानूनी या विधिक अधिकार है। इसके बाद एक क्वेश्चन था, छह से चौदह वर्ष की उम्र के बालकों को शिक्षा के अवसर उपलब्ध करवाने कौन सा संविधान संशोधन किया गया। ये भी मूल अधिकार इक्कीस का के अंदर जब हम पढ़ रहे थे कि एक जोड़ा गया है छियासीवां संविधान संशोधन इससे संबंधित है, छियासी संविधान संशोधन के माध्यम से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उपराष्ट्रपति निर्वाचक मंडल में कौन शामिल है? एक तो राष्ट्रपति का, राष्ट्रपति में संसद और विधान मंडल के विधानसभा के सदस्य आते हैं, जबकि उपराष्ट्रपति की बात करें तो विधानसभा के सदस्य नहीं आते हैं, तो ये गलत हो जाएगा, ये मनोनीत की कोई बात ही नहीं है। और ए और बी भी नहीं हो सकता है। संसद के मनोनीत सदस्य, बिल्कुल संसद के मनोनीत भी होते हैं, ध्यान में रखिए, संसद के निर्वाचित भी होते हैं, दोनों होते हैं, संसद के निर्वाचित होते हैं, ध्यान में मनोनीत सदस्य जो संसद के होते हैं वो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं लेते हैं, उपराष्ट्रपति के चुनाव में भाग लेते हैं। तो एक नंबर ऑप्शन जो राइट हो जाएगा ए नंबर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के उच्चतम न्यायालय परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्ति भारत के संविधान में। बिल्कुल आसान सवाल, चार ऑप्शन एक सौ तियालीस, सैंतालीस, चालीस, पैंतालीस। तो एक सौ तियालीस जो है वो राष्ट्रपति की सलाहकारी आ, या फिर उसको कहते हैं परामर्शदात्री जो है उसकी बात करता है शक्तियों की। तो आर्टिकल एक सौ तियालीस राइट नंबर ऑप्शन। इसके बाद एक क्वेश्चन था, भारत के संविधान के किस भाग में शहरी स्थानीय शासन वर्णित है? बात किसकी कर रहे हैं? शहरी स्थानीय शासन। भारत के संविधान के भाग में शहरी स्थानीय, मैंने कहा कि दो ऐसे भाग जो है बाद में जोड़े गए हैं। कौन कौन से? एक तो पंचायती राज से संबंधित, दूसरा शहरी स्थानीय। पंचायती राज से संबंधित नौ भाग पंचायती राज का है और नौ का जो है वो स्थानीय स्वशासन का है, नौ का स्थानीय या शहरी निकायों का है। तो नौ का जो है वो राइट हो जाएगा, दो नंबर बी ऑप्शन बिल्कुल राइट है।
इसके बाद राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग में न्यूनतम महिला सदस्य होना अनिवार्य है। एक सवाल ये आ, मैंने नहीं लिखवाया, उससे बाहर आया, क्योंकि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग को हमने पढ़ा था, कब बनाया गया, किस अधिनियम में बनाया गया, लेकिन मैंने कहा कि विस्तृत तरीके से मैंने सदस्यों के बारे में नहीं बताया। मैंने सोचा कि इतना डीप सवाल नहीं पूछा जाएगा, लेकिन बड़े अच्छे स्तर का सवाल पूछा गया। चलो बढ़िया, अच्छे अच्छे सवाल बनेंगे तो पढ़ने वाले बहुत ज़्यादा फायदे में रहेंगे। अब इसमें कुल सदस्यों की संख्या जो होती है वो छः होती है। इसमें न्यूनतम दो महिलाएं होना अनिवार्य है। एक नंबर ऑप्शन जो है वो राइट हो जाएगा। इसके बाद में भारत के संविधान के अनुच्छेद चौहत्तर के तहत 74 के तहत राष्ट्रपति किसकी सलाह से कार्य करता है? बार बार हम कहते थे आर्टिकल 74 कहता है कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करेगा, मंत्रिपरिषद की सलाह से कार्य करेगा। लोकसभा अध्यक्ष गलत हो जाएगा, उपराष्ट्रपति, राज्यपाल सब गलत। कौन सा राइट हो जाएगा? मंत्रिपरिषद। तो ये नंबर ऑप्शन सही। उम्मीद करता हूं कि 9-10 तो जिसने अच्छे से क्लासें लिए हैं, 9 से 10 क्वेश्चन सभी ने राइट किए होंगे, क्योंकि क्वेश्चन मैंने बताया कि 30 में से एक क्वेश्चन जो है वो सिर्फ इस प्रकार से पूछा गया। हालांकि राष्ट्रीय बाल आ, महिला आयोग की हमने बात तो की थी, लेकिन आ, एक क्वेश्चन जो मैंने बताया अभी हम चर्चा कर रहे थे, हाँ, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग जो है उसके अंदर महिलाओं की जो संख्या है उसमें मैंने कहा कि मैंने पूरा इसको विस्तृत तरीके से नहीं बताया, इसलिए एक सवाल जो है वो बाहर रह गया, नहीं तो पूरे के पूरे सवाल अपने आते। लेकिन महत्वपूर्ण ये नहीं है कि मेरे पढ़ाई उसमें कितने सवाल आए, महत्वपूर्ण ये है कि मेरे पढ़ाई उसके अंदर आए सवाल आपने कितने सही किए हैं और गलत गलतियां आपसे क्या क्या हुई है, कहाँ पर हुई है। आप मुझे अपना फीडबैक भी ज़रूर दें, और आप फीडबैक मुझे मेरे नंबर मैंने कई बार क्लास में शेयर किए हैं, आप मुझे फीडबैक ज़रूर दें कि कहाँ से किस प्रकार गलतियाँ हुई हैं, और वैसी गलतियाँ मुख्य परीक्षा में नहीं हो। हमारी हमेशा कोशिश रहती है कि हमारे विद्यार्थी कम से कम गलतियाँ करें, सेलेक्ट हो, उसके बाद हमारे हमारे को मैसेज करके बधाई दे कि सर मेरा हो गया, मेरे इतने नंबर आए हैं, मेरे ये रैंक आई है अच्छे से। और बाकी मुख्य परीक्षा की सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप आइए और हमारे साथ अच्छे से तैयारी कीजिए। यहाँ से एक सवाल आउट हुआ है, लेकिन मुख्य परीक्षा का ध्यान में रखना, एक भी क्वेश्चन मेरे कंटेंट से बाहर नहीं जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, धन्यवाद।